हेलो एवरीवन, देखिए अब नेक्स्ट टॉपिक करते हैं triangulation method for the height of an accessible object. तो triangulation मेथड है Height निकालने के लिए असेसिबल ऑब्जेक्ट के। देखो असेसिबल ऑब्जेक्ट वो होता है जहाँ तक आप रीच कर सकते हो, मतलब ईजिली जहाँ तक हमें पहुँचा जा सके वो होता है असेसिबल ऑब्जेक्ट, ठीक है। फिर हम नेक्स्ट करेंगे triangulation method for an inaccessible object. Inaccessible object जहाँ पर रीच करना थोड़ा मुश्किल है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले हम असेसिबल ऑब्जेक्ट के लिए देखेंगे कि Height हम कैसे निकालते हैं। देखो इसमें आप लेट कर लो, जैसे हमें एक ट्री की Height निकालनी है, ठीक है, कोई ट्री है या टावर है, कुछ भी आप समझ लो, ठीक है। तो मान लो ये मैंने मान लिया यहाँ पर ये क्या है, एक ट्री है या टावर मान लो, ठीक है, जिसकी जो Height है वो एच है और ये हमें फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो ये देखना कुछ कुछ ऐसा है जैसा आपने क्लास टेंथ में नाइन्थ जो chapter पढ़ा था आपने मैथ्स में, ठीक है, तो वहाँ पर अगर आपको याद होगा, ठीक है, एप्लीकेशंस ऑफ ट्रिग्नोमेट्री था, तो वो chapter आपका यहाँ पर यूज़ हो रहा है इन दोनों टॉपिक में, ठीक है। तो देखो ये Height हमें निकालनी है, ठीक है, यानी कि ट्रिग्नोमेट्री का यूज़ होने वाला है, ये तो आप समझ ही गए होंगे अभी तक, ठीक है। और यहाँ पर जैसे ये हमारा ऑब्जर्वेशन पॉइंट है सी, ठीक है, जैसे हमने लिखा भी है कि let A B is equal to H be the height of the tree या टावर की जो Height है वो एच है और जो हमें मेजर भी करनी है, ठीक है। Let C be the point of the observation at distance of X from the B. B से हमारा जो ऑब्जर्वेशन पॉइंट है वो सी है और इसकी जो दूरी है ये हमें पता है कितनी है, ये एक्स है, क्लियर है। ये एच हमें निकालना है, ये दी होगी आपको एक्स जो है ये वाली दूरी, ठीक है। अब मेन कहानी क्या होती है इसके अंदर, आपने जैसे chapter में पढ़ा भी है क्लास टेंथ में कि ये जो होता है आपके पास यहाँ पर ये एंगल आता है एक, ठीक है, जिसको हमने मान लो थीटा बोलते हैं, ठीक है। अब ये एंगल कैसे मेजर होता है, तो इसके लिए एक इंस्ट्रूमेंट होता है सेक्सटेंट, ये लिखा हुआ है हमने यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर इसको लगाएंगे और देखो एक इसका दो मिरर होते हैं इसमें, एक मिरर इस साइड जाएगा, जो सेक्सटेंट आप देख लेना नेट पे सर्च करके कि आपको पता चल जाएगा कि कैसे काम करता है वो सेक्सटेंट, ठीक है। तो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि दो मिरर होते हैं उसमें, एक मिरर इधर साइड हम फोकस करेंगे इस बी पॉइंट पे और एक यहाँ ए पर इधर फोकस करेंगे, ठीक है। तो हमें वो एंगल पता चल जाएगा कितना होगा, ठीक है। आप देख लेना पूरा डिटेल में, कहीं सोचो कि मिरर से कैसे पता चल रहा है, तो वो प्रॉपर आपको समझ में आएगा जब आप उसको देखोगे कि सेक्सटेंट है, है क्या, क्या इंस्ट्रूमेंट है, कैसे मेजर होता है, ठीक है। तो आप जब भी सर्च करोगे इंटरनेट पे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो थीटा हमने एंगल मेजर कर लिया यहाँ पर, तो थीटा पता है हमें, एक्स पता है, तो हम बिल्कुल ईजिली निकाल नहीं सकते हैं, ये बहुत ही easy वे में निकाल सकते हैं। देखो हम यहाँ लिख सकते हैं इन राइट एंगल ट्रायंगल कौन सा है ये हमारे पास ए बी सी में, ये थीटा हो गया, ठीक है। देखो ये चीज़ हमें पता है और ये हमें निकालनी है। ये क्या होता है इसका, थीटा के सामने वाला क्या होता है, परपेंडिकुलर, पता है ना ये चीज़। और 90 डिग्री के सामने वाला क्या होता है, हाइपोटेन्यूज। तो ये क्या बचा, बेस, ये आपको पता है पहले से ही, ठीक है, बेस है और ये क्या है, परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो बेस और परपेंडिकुलर का रिलेशन बताओ जरा ट्रिग्नोमेट्री में, याद है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले से, ये साइन होता था, ये कोस होता था, ये टेन होता था। अगर उल्टा चलेंगे मतलब साइन कैसे, P by H cos, B by H tan, P by B, समझ रहे हो ना ये बात तो। और नीचे यहाँ पर क्या होता था आपके पास, यहाँ कोसिकेंट होता था, ये सीकेंट होता था और ये कोट होता था। Cosecant H by P, secant H by B और कोट बी बाई पी। तो यानी कि पी और बी का जो रिलेशन है वो या तो टेन का बन सकता है या कोट का बनता है। तो हम यहाँ पर टेन का बना देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा आपके पास टेन थीटा पी अपॉन में भी होता है। पी क्या है हमारे पास, ए बी है, और जो हमारे पास बी है वो क्या है, बेस, ये है बी सी। तो इनकी वैल्यू पुट कर देते हैं हम यहाँ, tan theta is equal to में ए बी की वैल्यू है एच और बी सी की वैल्यू कितनी है एक्स। तो जब हम यहाँ से एच फाइंड आउट करेंगे तो ये एक्स इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, एक्स टेन थीटा। तो एच निकालने के लिए फॉर्मूला मिल गया हमें एक्स इंटू में टेन थीटा। अब देखो एक्स अगर आपको पता है और थीटा आपको पता है तो आप वैल्यूज पुट करोगे तो Height निकल जाएगी, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि कैसा है ये क्वेश्चन, जैसे कि हमने क्लास टेंथ में Chapter 9 पढ़ा था मैथ्स में, ठीक है। उसके बाद देखो triangulation method for the height of an inaccessible object की बात करते हैं। देखो इसमें क्या होता है, जैसे इसमें कोई माउंटेन है, ठीक है, जहाँ तक रीच करना मुश्किल है, उसकी हमें Measurement करनी है Height की। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, दो पॉइंट्स लेते हैं ऑब्जर्वेशन के, ठीक है। मतलब जो एंगल हम देखेंगे यहाँ पर वो दो पॉइंट्स देखेंगे। देखो कैसे मैं कह रहा हूँ ये चीज़ आपको। देखो जैसे मान लो ये कोई माउंटेन है, ठीक है, इसकी Height हमें निकालनी है, ठीक है, और जिसको मैंने एच लेट कर लिया इसकी Height है, ठीक है, ए बी पॉइंट। अब यहाँ पर हम दो ऑब्जर्वेशन पॉइंट ले रहे हैं, ठीक है, एक ऑब्जर्वेशन पॉइंट ले रहे हैं इसका सी और एक ऑब्जर्वेशन पॉइंट ले रहे हैं हम डी। ये सी ऑब्जर्वेशन पॉइंट है और ये डी ऑब्जर्वेशन पॉइंट है। तो सेक्सटेंट का यूज़ करेंगे यहाँ पर भी। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से एंगल जो है मेजर कर लेंगे ये वाला, ठीक है। इसको हम मान लेते हैं ये कौन कितना एंगल है, ये थीटा वन एंगल हो गया। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ, समझ में आ रही होगी बातें, बिल्कुल सिंपल है, ठीक है। और ये बी से सी का जो डिस्टेंस है ये हमें पता है कितना है, ये एक्स है मान लो। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ, ठीक है। फिर सी से डी का जो डिस्टेंस है वो हमने मान लिया कितना है, ये डी है मान लो, कितना है डी। और इस डी से भी अब हम ऑब्जर्व करेंगे, यहाँ मतलब सेक्सटेंट लगाएंगे, और जो कि मैंने आपको बताया कि एंगल को Measurement करता है, ठीक है। और यहाँ से भी ये एंगल मेजर करेंगे इसका पीक का, ठीक है। ये एंगल हो गया थीटा टू। ये कौन से एंगल होते हैं, एंगल ऑफ एलिवेशन होते हैं, ठीक है। बात पता होगी आपको, क्लास टेंथ में भी की थी हमने एंगल ऑफ एलिवेशन की, ठीक है। तो ये थीटा वन हमें पता चल गया, थीटा टू पता चल गया सेक्सटेंट की हेल्प से। ये Height हमें निकालनी है। और यहाँ पर अगर आप देख पा रहे हो कि बी सी एक्स है हमें पता है, और सी डी कितना है, डी है, ये चीज़ हमें पता है। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ, कोई इसमें परेशानी किसी भी तरीके से, ठीक है। अब देखो इसमें जो लिखा हुआ है वो समझो कि by using the sextant we first measure the angle of elevation of its peak from a point C. C से हम पता कर रहे हैं एंगल ऑफ एलिवेशन इसका सेक्सटेंट की हेल्प से, और इसको हमने थीटा वन बोल दिया। फिर सेक्सटेंट को मूव किया अनदर पोजीशन डी पर, जहाँ से फिर हमने एंगल ऑफ एलिवेशन मेजर किया सेक्सटेंट की हेल्प से, वो कितना आया, थीटा टू आया है, ठीक है। और अब देखो अब हम इसको सॉल्व कैसे करेंगे, देखो बहुत ही सिंपल सा है ये। देखो सबसे पहले ये वाला ट्रायंगल हो, आपको पता है ट्रिग्नोमेट्री हमेशा किसमें लगती है, राइट एंगल ट्रायंगल्स में लगती है। तो या तो ये वाला एंगल हो सकता है ए बी सी, या ये ए बी डी हो सकता है, ये ए सी डी नहीं हो सकता, समझ रहे हो ना, क्लियर है इतनी बात। तो देखो यहाँ पर लिखते हैं हम in right angle triangle A B C की हम बात कर रहे हैं। तो इसमें देखो, इसमें ये क्या है आपके पास बेस है, और ये क्या है आपके पास परपेंडिकुलर है। ये मैंने अभी आपको बताया था 90 डिग्री के सामने वाला हाइपोटेन्यूज होता है, थीटा के सामने वाला हमेशा क्या होता है आपका परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। तो जो बचा वो बेस होता है, तो यानी कि ये परपेंडिकुलर ये बेस। अब फिर वही पी और बी का रिलेशन बनता है, समझ रहे हो ना। और इसमें हमारे पास टेन भी होता है और कोट भी होता है। तो मैं टेन से नहीं करूँगा, क्योंकि टेन अगर मैं करूँगा तो टेंजेंट थीटा में देखो जरा पी अपॉन में बी करूँगा तो पी क्या है हमारा एच है, और बी क्या है हमारा ये एक्स बनेगा, ठीक है। तो नीचे एक्स आ रहा है, ठीक, ये चीज़ अभी समझना आपकी ऐसा क्यों कह रहा हूँ मैं, ठीक है। और फिर जब हम इस वाले ट्रायंगल को लेंगे ए बी डी को, पूरे बड़े वाले ट्रायंगल को, तो उसमें भी हम क्या करेंगे परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, तो परपेंडिकुलर एच, एच अपॉन में ये एक्स प्लस डी आ जाएगा। तो जो नीचे जो टर्म्स है ना वो अलग अलग आ रही हैं, इस ट्रायंगल में अलग आ रही हैं और बड़े वाले ट्रायंगल में अलग आ रही हैं। लेकिन अगर मैं कोट से करूँ इसको, तो कोट थीटा होता है हमारे पास बी अपॉन में बी, तो बी अपॉन में पी जब करूँगा यहाँ पर ये बी अपॉन में पी, तो ये एच नीचे आएगा, और इस वाले बड़े वाले ट्रायंगल में भी जब हम बी अपॉन में पी करेंगे तो ये एच ही नीचे आएगा, समझ रहे हो। अभी समझना देखो कैसे कह रहे हैं ये। देखो सबसे पहले यहाँ पर हम कर लेते हैं ये cot theta one, B upon में पी होता है, तो बी कितना है हमारे पास इसमें बी सी है, और पी कितना है हमारे पास ए बी है। तो कोट जो थीटा वन है इसकी जो वैल्यू आई है हमारे पास ये कितनी आ गई है, एक्स बी सी एक्स है और ए बी कितना है एच है, ठीक है। क्लियर है इतनी बात या नहीं बताओ। उसके बाद देखो इन राइट एंगल ट्रायंगल ये वाला ले लो A B D, A B D ये बड़े वाला पूरा, इसमें देखो कोट थीटा टू लेंगे हम तो परपेंडिकुलर सॉरी बेस अपॉन में परपेंडिकुलर होता है ना, तो बेस इसमें क्या है हमारे पास ये पूरा बी डी है और परपेंडिकुलर क्या है हमारे पास इसमें ए बी है, ठीक है। तो देखो समझ रहे हो ना ये, क्योंकि कोट थीटा जो होता है ना वो आपके पास क्या होता है बेस अपॉन में परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर बी डी कितना है हमारे पास, बी डी हो गया ये, ऐड करो इसको जरा, B C plus C D कितना हो गया ये डी प्लस में एक्स, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ डी प्लस एक्स और ए बी है एच, और ये आ गया कोट थीटा टू। अब देखो जरा यहाँ पर क्या करेंगे हम, अब कोट थीटा टू माइनस कर दो कोट थीटा वन, ठीक है ना। कोट थीटा टू में से हम माइनस कर रहे हैं किसको, कोट थीटा वन को, तो देखो क्या आएगा आपके पास यहाँ पर d plus x by h cot theta two की वैल्यू है, और माइनस कोट थीटा वन की वैल्यू कितनी है एक्स बाई एच, ये होगा क्या नहीं बताओ जरा जल्दी से। अब देखो इसमें हम क्या करेंगे, जब हम इनको सोल्व करेंगे, देखो देखो मैं यहाँ पर आपको सोल्व करके दिखाता हूँ, ये d प्लस में x अपॉन में है h minus x by h, h L C M, ठीक है, और यहाँ क्या बचा d plus x, h h one हो गया d प्लस एक्स, और ये माइनस और ये एच एच वन और ये एक्स, देखो x से x कट गया, कितना आ गया d बाई एच, तो ये d बाई एच आ गया। तो यानी कि कोट थीटा टू माइनस में कोट थीटा वन कितना आ गया आपके पास d बाई एच आ गया। तो हमें किसकी वैल्यू चाहिए एच की, तो एच इधर ले जाओ, दिखाई दे रहा है, और डी के नीचे ये ले आओ कोट थीटा टू माइनस में कोट थीटा वन। कितनी बात क्लियर है? तो हम डायरेक्ट ये फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं अब Height निकालने के लिए, कहाँ पर, जहाँ पर दो एंगल दिए होंगे आपको, इनएसेसिबल ऑब्जेक्ट होगा, और जहाँ पर असेसिबल होगा ऑब्जेक्ट वहाँ पर एच निकालने का एक्स टेन थीटा, और जहाँ इनएसेसिबल है वहाँ एच निकालने का D by cot theta two minus cot theta one. कितनी बात क्लियर है? तो यहाँ पर एक्स ना भी गिवन हो अगर आपको, तब भी आप एच निकाल सकते हो अगर डी पता है। बताओ समझ में। अब जैसे हम कह रहे थे कि ना टेन से क्यों नहीं गए, देखो अब टेन से अगर करते आप तो यहाँ पर नीचे क्या होता है, ये देखो उल्टी हो जाती है ना टर्म, ये ये एच ऊपर होता है एक्स नीचे होता है, यहाँ एच ऊपर होता है डी प्लस एक्स यहाँ होता, तो जब हम माइनस करते तो नीचे एलसीएम कुछ और बनता, यहाँ से देखो डी प्लस एक्स नीचे होता और ये एक्स नीचे होता, तो ये क्या होता बहुत ही डिफिकल्ट हो जाता क्वेश्चन सॉल्व करना, और ये फॉर्मूला ड्राइव ना होता क्योंकि ये ड्राइव करना है हमें यहाँ पर फॉर्मूला, क्योंकि ये सबसे ईजी वे है, ठीक है। तो टेन से नहीं करना इसको, किससे कर सकते हैं हम, कोट से कर सकते हैं। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ? तो ये डायरेक्ट हमने फॉर्मूला बना दिया ना, इस वजह से ऐसा किया। क्लियर है इतनी बात? जैसे आप कहोगे वहाँ तो क्वेश्चन करते थे हम टेन से भी कर देते थे, कर देते थे क्लास टेंथ में तो ठीक है, लेकिन मैं यहाँ पर आपको एक पर्टिकुलर फॉर्मूला दे रहा हूँ इसका कि जहाँ इनएसेसिबल होगा तो वहाँ एच निकालने का ये फॉर्मूला बन गया सिंपल सा। बताओ कर लोगे इसको? ठीक है, अब इसी के ऊपर हम एक न्यूमेरिकल करेंगे, वो हम नेक्स्ट वीडियो में करते हैं। क्लियर? ओके जी, thank you.